हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको आफ्टर वी कोलाइड़ ये आफ्टर मुवी का सेकंड पार्ट में आपको एक्स्प्रेंड करने वाला हूँ ओरिजिनल फर्स्ट पार्ट का एक्स्प्रेंशन मैंने पहले ही कर दिया था इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको अल्डेडी फर्स्ट पार्ट से मुवी के बारे में पता है तो डारेक्ली शुरू करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमें रिकैप दिया जाता है रिकैप हमें हार्डिन दे रहा है वो कहता है कि जिस तरह से हर novel में एक love story होती है उसी तरह से Tessa और मेरी भी एक love story थी लड़की ने अपने आपको किसी और को promise किया था उसके बाद अपनी identity ढूंडी वो किसी और के प्यार में पढ़ गए पर उसे धोका ही मिला थोड़ो से जगड़े के बाद वो फिर से एक साथ आ गए फर्स पार्ट के ending में हमने देखा था कि Hardin Tessa को एक लेटर लिखता है इसके बाद ये दोनों लेक के पास हमें दिखाये जाते है और हमें लगता है कि एक दोनों के साथ ये है और Hardin हमें कहता है कि ऐसा कुछ भी हुआ नहीं था ये एक real life है तो इतनी जल्दी किसी को भी साफ नहीं किया है अभी हमारी सेकंड मूवी की स्टोरी स्टार्ट होगी फर्स सीन में हम देखते है कि Hardin Tessa को कॉल करने के कोशिश करता है टेसा को Hardin की वज़े से एक अच्छे से publishing house में paid internship मिली है वो अपने जौब को सिरेसली लेती है और आज उसका फर्स दिन है वह भी उ जान बुझ कर उसके लिए लिफ्ट नहीं रोकी है वो उसे बाहर से ही गालिया देती है पर ट्रेवर ने लिफ्ट रोकी थी वो फिर से ओपन हो जाती है अब इनका इंकाउंटर बहुत ही awkward सा है वो उसे sorry कहती है यह दोनों एकी floor पर रुखते है और ट्रेवर भी उसके office मे काम करता है टेशा के boss की secretary जिसका नाम है Kimberly यह टेशा से office में मिलती है टेशा को कहा काम करना है यह सब दिखाती है इसमें बहुत सारी mess पड़ी हुई है वह गहती है कि हमारी याद जो भी interns आते हैं यह जाता रुखते नहीं टेशा कहती है पर इस internship में लोग तो बहुत interested होते Kimberly गए थी है वो तो है पर उन्हें जल्दी से fire भी कर दिया जाता है टेशा को बहुत ही tension आ जाता है उसे कुछ manuscript दी गई है उसे जल्दी से पढ़कर उसका review उसे देना है वो रात भर काम करती है और एकी रात में उसने तीन books पढ़ डाली है जो अपने days पर काम करते करते ही स सो गई थी उठती है तो directly उसका boss उसके सामने उसने जो books के review दी है यह पढ़ रहा है टेसा ने तीन books पढ़ी है और उसका review भी एकी रात में लीक डाला है यह सब देखकर उसका boss उसे impressed हो जाता है अचानक से उठती है और realize करती है कि रात में वो यही सो गई थी है और embarrassed ठोकर अपने boss से स्वारी कहती है उसे लगता है कि अब उसका job चला जाएगा boss कहती है कि जल्दी से जलो हमें conference में चलना है next scene में हम हार्डिन देखते है एक tattoo artist के पास सुआता है एक बड़ा सा tattoo बनवाने वाला है तो artist कहती है कि इससे तुम्हें बहुत दर्थ होगा वो उसे alcohol offer कर बॉस टेसा और ट्रेवर को समझाते है कि एक बड़े से investor अब यहां आने वाले है तुम दोनों को उन्हें हमारी company में invest करने के लिए convince करना है टेसा के बास सही से कपड़े नहीं थे तो Kimberly और वो जाकर shopping करकर आते है इन दोनों में थोड़े सी bonding होई रही है तो Kimberly टेसा को बता मैं और मेरे boss हम दोनों में सिर्फ boss और secretary यह एक relationship नहीं है उनकी wife की death हो जाने के बाद वो बहुत याकेले थे उसके बाद भी एक साल तक हम में कुछ भी नहीं था और अचानक हम एक दूसरे के प्यार में पढ़ गया है वो कहती है कि love बहुत ही unpredictable होता है टेसा भी इससे agree कर स सकती है रात में investor से मिलने boss Kimberly टेसा और Trevor यह सब night club जाने वाले हैं टेसा का address देखकर सब उसके बहुत तारीफ करते हैं लब में Trevor टेसा से पूछता है क्या तुम्हारे लिए मैं कोई drinks वगरा ला सकता हूं टेसा कहती कि नहीं आज कल उसके पास बहुत ही कम पैसे है वो कुछ पैसे एक ही चीज़ कहता है कि आज रात हम बहुत मज़े करेंगे और यह सब मिलकर बहुत पीते हैं अब टेसा बहुत ही ड्रंक हो चुकी है डांस फ्लोर पर आती है थोड़ा सा डांस करती है तो तब उसके एक लड़के में हार्डिन दिखता है उसके पास जाती है और उस का ब्रेक अप हुआ था मौली हार्डिन को बहुत पसंद करती है तो उसके पास आकर वेटती है हार्डिन उसे नीचे गिरा देता है जब वो जा रहा होता है तो मौली कहती है अभी तक उस घटिया लड़की से तुम मुवान नहीं कर पाया हार्डिन उस पर जाता ध्यान न रहा हो इसके बाद ट्रेवर फिर से होटेल में जाने वाला था वो टेसा से गुडबाय कहने के लिए आया पर टेसा को भी होटेल में ही फिर से वापस जाना था ये दोनों फिर होटेल में आकर टेसा के रूम में हैंग आउट करते हैं टेसा ट्रेवर से उसके फेवरेट ब निकालनी के लिए कहती है ट्रेवर सिर्फ अपनी अंडर वेर में था तभी हार्डीन वहाँ पहुच जाता है टेशा दरवाज़ा कोलती है और हार्डीन ट्रेवर को इसी तरह से देख लेता है उसे लगता है कि ट्रेवर टेशा का एडवांडेज ले रहा था उस पर बहुत हो जाता है तो Trevor जल्दी से वहाँ से निकल लेता है टेसा हारडिन पर गुस्ता हो जाती है तुम यहाँ क्यों आये हो हारडिन कहता है कि वो तुम्हारा किया था, बहुत इलेट हो चुकि है, उसका बोज का भी कॉल उसे आ चुका है, वो जल्दी से अपने सब कपड़े बेहनती है, वो हार्डिन पर गुसा है, हार्डिन बोलता है कि तुमने मुझे कुछ किया था इन दोने में फैट हो जाती है गुसे-गुसे में टेसा हाार्डीन से कह थी है कि मैंने किसी और को किस किया था हार्डीन भी उसे नीचा दिखाने के लिए जھूट कहे देता है कि मैं यह भी मॉली के साथ intimate हुआ था नीचे आकर टेसा ट्रेवर से मिलती है ट्रेवर को सौरी कहती है ट्रेवर कहता है कि वो situation यह ऐसी थी हार्डिन फिर अपने स्टेप बदर लेंडन से advice लेने के लिए आता है वह यह था है कि मैंने बहुत सारी गलतिया की है पर मैं टेसा से बहुत प्यार करता हूँ लेंडन उस पर बिलीव नहीं करता पर उससे वो convince कर देता है हार्डर उसे पूछ रहा था कि उससे क्या करना चाहिए लेंडन फिर टे से चले जाते है तो ट्रेवर ने उसके लिए एक शीट बनाई है इस शीट में उसने उसके expenses के सब calculations किये थे वो conclude करकर टेसा से कहता है कि अगर तुमने कोई कार रेंड कर ली तो तुम्हारे बहुत सारे पैसे बचेंगे टेसा है सुनकर बहुत ही हो जाती है excitement में उसे किस भी कर लेती है फिर उसके रेलाइज होता है कि गलत था और पीछे हो जाती है टेसा और हार्डिन जब इरे रेलेशन्शिप में थे तो एक साथ ही रह रहे थे उसकी कुछ चीज है अवे भी उस घर में है तो वहा वो पौत पर तो उस घर में कोई भी नहीं होगा, इसलिए टेसा वहाई थी, बेड़ पर हार्डीन ने उसके लिए गीफ्ट रखा हुआ है, टेसा का आज बर्थ्ट है, और ये हार्डीन की तरफ से उसे गीफ्ट है, ये उसके लिए उसने बहुत पहले बाई करकर रखा था, इसमें में लिखा हुआ है, तुम्हारे जो भी सब फेवरेट बुक्स है, ये इसमें मैंने इंस्टॉल कर दिया, ये एक किंडल रिडर है, वो घर में ही थी, तब अचानक से हार्डीन और उसकी मदर वहाँ पहुँच जाती है, मदर टेसा को देख कर बहुत एक्साइटेड है, व तुम तो बहुत ही ब्यूटिफुल हो, मदर ने इमेजिन कया था, कि टेवर को पसनाने वाली लड़की बहुत ही अजीब होगी, पर टेसा नॉर्मल है, तो उसे बहुत खुश होती है, टेसा हार्डीन से पूछती है, तुमारी मदर को हमारे बारे में क्यों बता नहीं है, हार्डीन कहता है कि मैं रिलेशनशिप में था, तो बहुत ही खुश थी, मैं इतनी जल्दी उसे ब्रेकप के बारे में नहीं बताना चाहता था, टेसा भी समझ लेती है, और खहती है कि ठीक है, अगर तुमारी मदर को लगता है कि हम दोनों में रिलेशनशिप है, तो हम प् कर देती है, राप में टेसा और हार्डीन एक साथ ही सोते है, उन्हें लगता है कि आपने आप पर कंट्रोल कर सकते हैं, इवेंच जो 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 कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, और इंटिमेट हो जाते हैं, सुबा होने पर हार्डीन की मौम से गुडबाय लेकर, टेसा अपनी देलने के लिए पहुच आती है, घर के बाहर उसका एकस बॉइफरेंड नोवा भी उससे मिलता है, वो कैसे है, ये एक दुसरे से पूछते है, और बातो बातों में नोवा उससे पूछ लेता है, कि तुम्हारे फादर के साथ चोबी देल है, या तुम उससे फाइन हो, टे देलने के लिए तुम्हारे फादर आये थे, पर मैंने यहाँ से उन्हें भगा दिया, तैसा को बहुत गुसा आता है, और वहाँ से चली जाती है, डारेक्ली वो हार्डीन के पास आती है, रात में हार्डीन को एक बुरा सपना आता है, प्रिवियस पार्ट से हमें मालुम ह कि हार्डीन के फादर एक ड्रंक थे, उन्होंने गैंग से बहुत सारे पैसे लिये थे, एक दिन जब वो पैसे लेने के लिए घर पर आये, तब हार्डीन के माम से उन्होंने जबरदस्ति की, हार्डीन के माम के साथ जो भी गलत हो रहा था, यह सब छोटे हार्डीन ने दे मदर ने figure out कर लिया है कि हार्डिन और टेसा के बीच में कुछ तो गलत हो चुका है टेसा भी agree करती है, कहती है कि उसने मुझे बहुत बड़ा जुट बोला था उसे वो hurt हो चुकी थी, जब हार्डिन उठता है तो टेसा के पास आता है उसे एक card देता है, इस card में लिखा हुआ है कि तुम्हारा perfect day है टेसा बुछती कि ये क्या है, लास्ट टाइम मैं खुद gift नहीं दे पाया था तो एक gift में तुम्हें तुम्हारे birthday के लिए देना चाहता हूँ एक ऐसा day होगा, जहाँ पर टेसा जो भी हार्डिन से कहेगी, वो सब उसे करना पड़ेगा यो किसी भी चीज के लिए ना नहीं कर सकता टेसा directly उसे आइस skating के लिए लेकर आती है हार्डिन को आइस skating नहीं आती, तो बहुत बाहर वो गिरता है टेसा फिर उसे योगा करने के लिए लेकर आती है योगा करते करते हैं, यह दोना डन आन हो जाते हैं गर आकर intimate होते हैं, अचानक से टेसा को ओफिस से कॉल आता है एक कॉल किमबरली का है, किमबरली और बॉस को कुछ काम से बहार जाना पड़ेगा बॉस को एक छोटा सा सन्ध है, तो इसकी जिमेदारी वो टेसा को देखकर वहाँ से चली जाती है इस छोटे बच्चों पर हार्डीन नजर अगता है, और बातों बातों में बच्चा हार्डीन से गालिया सीख जाता है रात मैं एक Himberley बोस को बेटे को ले जाती है वो जाते जाते हारडीन से गहती है कि टेसा के साथ तुम जब होते हो थो तुम्हारा based virgin होते हो हारडीन हसता है और कहता है क्या ही इतना obvious है और Christmas आने वाला है तो हारडीन टेसा को एक beautiful necklace गिफ्ट करता है टेसा कहती है कि मुझे नहीं लगा था कि हम Christmas में एक साथ होंगे उसने उसके लिए कुछ भी नहीं लाया है Hardin कहता है कि मुझे सिर्फ एक Chance दो हम फिर से सही से सब कुछ कर सकते है टेसा भी इसके लिए मान जाती है इसके बाद दोनों ओफिस में ही intimate हो जाते है नेकसे में हम देखते है कि Hardin के फादर ने एक पार्टी रखी है इस पार्टी में Hardin की मदर को भी वो invite करते है Hardin पहली अपने फादर को hit करता है पार्टी में उसके फादर ब्रैगिंग करने लग जाते है उनकी लाइफ वो सही से जी रहे है पर Hardin को लगता है उसकी मदर सही से नहीं जी पाती वो उन पर गुसा है तो फादर उसे एक दूसरे कमरे में लेकर जाते है Hardin कहता है कि बहुत सारी चीज़े अब तुमने सही कर लिये पर फिर भी मदर से तुमने apologize नहीं किया है उस राज जो भी हुआ उसके बाद तुम्हें मदर के साथ रहना चाहिए था उसका opposite तुमने किया और हमारी लाइफ से तुम चले गए गुसे में अपने फादर को भी पंच कर देता है Hardin को ऐसा नहीं करना चाहिए था तो मदर इस पर बहुत गुसा होती है वो अब यहां से जा रही है वो कहती है कि जिस तरह से तुम एंगर में रहते हो सब bad decisions लेते हो ऐसा ही अगर करते रहे तु सिर्फ अपनी ही नहीं तो टेसा की भी life बरबाद कर दोगे यहां से वो चली जाती है घर आकर भी Hardin बहुत drink करता है और सोच आता है तेसा कोई अच्छा नहीं लगता जब वो office आती है तो फिर से Trevor से मिलती है इन्हें देर रात तक काम करना था तो बहार से कुछ food मंगबा लेते है बाते करते करते Hardin के बारे में सब कुछ वो Trevor को कहती है जाते जाते Trevor टेसा से कहे कर जाता है तुमारे और Hardin की बीच में जो भी कुछ है इसका अंत सही नहीं होगा टेवर को अपनी company में ही एक promotion मिल चुका है तो एक नई location पर वो जाने वाला है यह उनकी last meeting है टेसा जब घर पर आती है तब उसे उसके boss का call आता है टेसा ने बहुत अच्छे से काम किया है तब उसे अच्छे सी job position मिलने वाली है जिस जगा पर Trevor जाने वाला था उसे वही job मिली है Hardin अब जरा सा normal है उसका गुसा अब खतम हो चुका है Hardin के friends ने उसे party के लिए बुलवाया था जब वह वापस आता है तो टेसा और मॉली एक दूसरे से बात कर रहे है मॉली टेसा को tease करकर उसे रोक लेती है यह थी है कि एक दो ड्रिंस के लिए तुम्हें रुकना चाहिए यह hangout करते है और decide करते है कि इन्हें truth और dare का game खिलना चाहिए लास्ट मूवे में हमने देखा है कि इसी game से सब को start हुआ था मॉली टेसा से पूछती है कि हार्डिय ने तुम्हें धोका दिया पर फिर भी तुम उसके साथ हो तुमारा वो first love था इसलिए तुम उसके साथ हो टेसा मॉली को slut बुलाती है इन दोनों में इसे fight हो जाती है और एक दूसरे को बहुत मारती है हार्डिय फिर टेसा को दूर लेकर जाता है एसा हस्ते हस्ते कहती है कि fight करकर मुझे बहुत अच्छा लगा वो मॉली को hatey करती थी यह सब बहार आ चुका है यह दोनों फिर उपर के रूम में आकर एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है अब यह पार्टी से निकल रहे थे तब हार्डियन को उसके एक friend मिली हार्डियन ने उसे कहा कि हमारे बीच आज राज जो भी हुआ यह किसी को भी मत बताना उसने कहा कि वरी मत कर मैं किसी को भी नहीं बताऊंगे यह सब डेसा ने सुन लिया हार्डियन थोड़े टाइम के लिए गायव था तब उसे लगा कि यह दोनों intimate हो गया यह वाहर आकर उससे बहुत ही गुसा हो जाती है हार्डियन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं था तुम्हें गलत फैमी हुई है पर टेसा मानती नहीं इस fight में हार्डियन टेसा से कहता है कि मैं बहुत try करता हूँ तुम्हे convince करने के लिए कि मैं तुमसे फिर से cheat नहीं करने वाला पर फिर भी तुम मानती नहीं यह करने में कोई भी point ही नहीं है यह कर वहाँ से वो चला जाता है सुबा होने पर यह दोनों realize करते है कि यह दोनों बहुत गलत थे इन्हें फिर से fight नहीं करने चाहिए थी टेसा हार्डियन को call करने की कोशिश करती है पर उसकी battery date है वो फिर worried होकर उसे ढूणने के लिए निकल पड़ती है रस्ते में ही उसका accident हो जाता है अपना phone जब on करता है तो उसे बहुत सारे messages आय हुए है अगे चल कर उसे road पर accident हुई टेसा के गाड़ी मिलती है टेसा already ambulance में है और ambulance आगे जा रही है वो भागते भागते इस ambulance को chase करता है पर उसे पकड़ नहीं पाता वो कि इस hospital में गई है यह उसे मालूम नहीं है वो हर hospital को call लगाता है उसे डूणने की कोशिश करता है फाइनली टेसा को call लग जाता है यह call Trevor उठाता है Trevor टेसा को help करने के लिए hospital में पहुच चुका था Trevor हर्डिन से कहता है कि तुम दोनों में जो भी कुछ है यह सब गलत है अब टेसा और मैं हम दोनों relationship में है अगर तुम सच्चुच में उससे पयार करते हो तो तुम उससे जाने दोगे यह कहकर वो phone रख देता है यह सब ठीक हो जाती है फिर से उनके apartment में आती है वहाँ पर हर्डिन में उसके लिए लेटर लिखा है इस लेटर में लिखता है कि हम दोने एक दुसरे से बहुत पयार करते है पर मैं तुमारे लिए सही नहीं हूँ हम जितना एक दुसरे को पयार करते है पर उतना pain भी हमें होता है उस party में जिस लटकी को तुमने देखा वो मेरी ex-girlfriend थी मैंने previous में उसे hurt किया था तो उससे मैंने माफी मांगी थी इसलिए हम गायब थे मैं हमेशा तुम से पयार करूँगा और जल्दी से भूल भी नहीं पाऊंगा तुम भी शायद time के साथ मुझे भूल जाओगी लेटर पढ़ने के बाद टेसा Harding को call करने की कोशिश करती है पर Harding ने गुसे में अपना phone तोड़ दिया था वो अब अपनी मदर के साथ लंडन में आ चुका है पिछले कुछ दिनों से वो बहुत ही अफसेट है उसकी मदर उसके पास आकर उसे समझाती है कहती है कि तुम अपने फादर को माफ नहीं करते इसी वज़े से तुम अपने आप को हट कर रहे हो तुम अगर लोग को फर्गयों करोगे तब ही तुम सही में खुछ रह पाओगे हार्डिन को लगता था कि उसकी मदर बहुत याके लिए पर मदर कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है उनके ही नेवर को डेट कर रही है वो एक अच्छी रिलेशन्शिप में है मदर फिर कहती है कि टेसा अब सियाड डल जाने वाली है जाने से बहले उनके एक पार्टी है चाहा पर तुम जा सकते हो हार्डिन को वो उसे मनाने की एडवाइस देती है हार्डिन पहले लेट हो चुका है तो जल्दी से वहाँ से निकलता है इस पार्टी में Trevor और Tessa एक साथ थे Trevor फिर Tessa से सच बोल देता है गहता है कि जब तुम होस्पिडल में थी तब Hardin का मुझे कॉल आया था मैंने उसे जो भी कहा, जो भी किया वो गलत था, पर मैं तुमारे साथ जब होता हूँ तब वो साइड मेरे बाहर आ जाती है इंडाइक लिए हो कह रहा है कि वो Tessa को बहुत पसंद करता है ये दोनों बात ही कर रहे थे तब ही Tessa Hardin को इस पार्टी में देख लेती है वो फिर यहाँ से बाहर निकल दिया Hardin में उसका पीछा करता है भार आकर एक टैकसी निकल रही है ये उसे दिखता है उसे लगा कि Tessa चली गई है पर Tessa उसके पीछे से आती है दिन कहता है कि मैंने कोशिश की कि मैं तुमसे दूर हूँ पर मैं रह नहीं पाया Tessa फाइनली से माफ करती है Hardin हम से कहता है ये फाइनली हमारी स्टोरी की हैपी एंडिंग हुई यहां हम देख सकते है कि Hardin ने और एक टैटू बनवाय हुआ है इसमें लिखा हुआ है कि इस दिन के बाद मैं कभी भी तुमसे जुदा नहीं होना चाहता अब मूवी के लास्ट में एक क्लिफ हैंगर आता है Hardin और Tessa स्टीट से जा रहे थे तो एक बेगर जैसा आदमी उनके पीछे आ गया वो Tessa से बात करना चाहता था Hardin ने उसे पकड़ लिया Tessa ने जब इसे करीब से देखा तब रियलाइस किया कि उसके ही फादर है अब उसके फादर की क्या स्टोरी है यह सस्पेंस क्या है यहां में नेक्स्ट मुवी में पता चलेगा इसी तरह से मुवी एंड हो जाती है अगर आपको ए वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवी लेकर आधे रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करतीजे बेल नोटिफिशन आगों दमाने में मत भूले यहनि कि आपको सब मुवी मिलती रहे हम फिर से मिलेंगी और एक ने मुवी के साथ अब ते के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका कहल रखिया